हेलो एवरीवन, आज डेट है 8 जनवरी और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम The Hindu की जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है उनको हमारे प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करेंगे। तो चलो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखो, जो हमारी फर्स्ट न्यूज है वो जीडीपी के कुछ डाटा रिलीज किए हैं नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने। उसमें बोला गया है कि हमारी जो जीडीपी है वो 7.7% से क्या हो गई है, श्रिंक हो गई है। इसके अलावा जो जीवीए है, ग्रॉस वैल्यू एडेड, वो भी 7.2% क्या हो गया है, श्रिंक हो गया है। देखो, कोविड नाइनटीन की वजह से जो हमारी इकोनॉमी स्लो डाउन हो गई थी, इकोनॉमी डायरेक्ट डाउनवर्ड्स जा रही थी, और अब हालांकि ये बोला जा रहा है कि वर्तमान समय में जो रिकवरी हो रही है और वी के शेप में हमारी जो इकोनॉमी है पहले डाउनवर्ड चली गई थी, अब थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट हो रहा है। अब हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। देखो, 2005 में रंगराजन कमीशन आया था, उसने रिकमेंडेशन दी थी नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन के लिए, और ये नेशनल स्टैटिस्टिकल जो कमीशन है वो ministry of statistics and planning implementation के अंडर आता है। वर्तमान में जो उसके हेड हैं उनका नाम है विमल के रॉय और 3 साल का उनका टेन्योर है। तो देखो, ये इस आर्टिकल में बोला गया है कि कोविड नाइनटीन की वजह से जो हर एरिया है, जो हमारे 8 कोर इंडस्ट्रीज है, उन सब में स्लो डाउन देखने को मिला था। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज है वो फार्मर प्रोटेस्ट को लेकर के है। बहुत दिनों से फार्मर जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब उन्होंने 26 जनवरी को जब हमारे इंडिया में परेड जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया जाता है और उस समय परेड ऑर्गेनाइज होती है, उस समय फार्मर्स ने भी सोचा है कि वो भी ट्रैक्टर परेड करेंगे, तो इसकी वो रिहर्सल कर रहे हैं। देखो, जो फार्मर्स हैं वो रेगुलर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। केंद्र सरकार ने 3 फार्मर्स लॉ बनाए थे, सितंबर में उनको पास किया था। वो चाहते हैं कि इनको रिपील किया जाए और मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो वर्तमान में गवर्नमेंट के द्वारा 23 फसलों के लिए दिया जाता है, वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस को एक लो बना करके उसको फिक्स किया जाए ताकि आने वाले समय में कभी भी उनको कोई भी रिपील ना कर सके। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो यूएस से रिलेटेड है। वहाँ के नए राष्ट्रपति जो बाइडेन को कंफर्म कर दिया है वहाँ की कांग्रेस ने। जैसे हमारे इंडिया में पार्लियामेंट बोला जाता है, वैसे वहाँ पर पार्लियामेंट को कांग्रेस बोला जाता है। हमारी पार्लियामेंट के 2 सदन है, सेम उसी तरीके से वहाँ के कांग्रेस के भी 2 सदन है। जो लोअर हाउस है उसको बोलते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और जो अपर हाउस है उसको बोलते हैं सीनेट। जो बाइडेन नए राष्ट्रपति होंगे, इसके साथ में ही जो ट्रंप वहां अभी राष्ट्रपति हैं और उनके जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने विरोध करना शुरू कर दिया। इसी की वजह से फेसबुक और ट्विटर ने उनको कुछ समय के लिए बैन, बैन कर दिया, क्योंकि ये माना जा रहा है कि उनके जो भी स्टेटमेंट आ रहे थे, जो भी पोस्ट आ रहे थे, वो उन वायलेंस को इंक्रीज करने वाले थे।
नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो कोरोना वैक्सीन को लेकर के है। हमारे हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन सिंह जी ने एक बात बोली है, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन ने एक बात बोली है कि सारे स्टेट्स को बिना किसी भेदभाव के जल्द ही वैक्सीन उपलब्ध करवा दी जाएगी। अब देखो हमारे इंडिया में दो वैक्सीन को डीसीजीआई के द्वारा अप्रूवल मिल गया है। एक कोविशील्ड है जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाई है और दूसरी है कोवैक्सीन जिसको भारत बायोटेक ने बनाया है। और भारत बायोटेक ने जो कोवैक्सीन बनाया है वो इंडिया की इंडिजिनस इंडिजिनस कोवैक्सीन है। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो सत्यपोल जिन्होंने वो सत्यपोल जिन्होंने जो हमारी कंटेम्प्रेरी वीमेन है उसके हिसाब से साड़ी को री इन्वेंट किया था और साड़ी का इंडिया में साड़ी का पहला बुटीक उन्होंने खोला था और साड़ी को डिजाइनर लेवल भी दिया था। उनकी डेथ हो गई है कल कोयम्बटूर में। नेक्स्ट जो न्यूज है वो बर्ड फ्लू को लेकर के है। केरला में बर्ड फ्लू बहुत तेजी से फैल रहा है और उसको कंट्रोल करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी एक टीम वहां पर भेजी है ताकि वो वहां पर इवेल्युएट कर सके कि बर्ड फ्लू जो H five N N eight है उसके आउटब्रेक की वजह से जो लोगों का पब्लिक हेल्थ रिस्क है उसका इवेल्युएशन करने के लिए ये टीम को वहां पर भेजा गया है। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो तेलंगाना को लेकर के है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने अपनी पहली वीमेन चीफ जस्टिस को लिया है। वहां पहली वीमेन चीफ जस्टिस जिसका नाम है हिमा कोहली, उन्होंने कल ओथ ली है। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है, देखो सुप्रीम कोर्ट ने फार्मर्स को फार्मर्स का जो प्रोटेस्ट चल रहा है उसके लिए कंसर्न व्यक्त किए हैं अपने और ये बात पूछी है हमारे सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया से कि देखो सीजीआई ने बोला है कि पिछले साल मार्च में जब कोरोना फैल रहा था तो तबलीगी जमात के लोग भी इसी तरीके से एक जगह इकट्ठे हुए थे और जो कोरोना का स्प्रेड है वो काफ़ी तेज़ी से फैला था। तो सेम तरीके से जो किसान है, फार्मर्स है, एक जगह इकट्ठे हुए हुए हैं, तो क्या इन चीज़ों से जो एक जगह इकट्ठे होकर के जो प्रोटेस्ट चल रहा है, क्या उन चीज़ों से जो कोविड नाइन्टीन की जो दर है क्या उसमें बढ़ोतरी नहीं होगी, क्या उस पर इफेक्ट नहीं आएगा क्या, ऐसा उन्होंने पूछा है। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो हरियाणा पंचायती राज एक्ट से लेकर के है। हरियाणा पंचायती राज एक्ट 2020 में कुछ अमेंडमेंट हुए हैं, उसको लेकर के कांग्रेस के लीडर ने कुछ पॉइंट्स आउट किया है कि कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट करने वाले हैं ये नए अमेंडमेंट्स। देखो उन्होंने बोला है कि जो नए अमेंडमेंट है वो वीमेन का जो राइट है चुनाव लड़ने का, उस राइट को सिर्फ रिस्ट्रिक्ट करते हैं 50% तक। मानो 100 सीट है तो 50% जहां पर रिजर्व सीट आएंगी ना वहीं पर वो क्या कर सकती हैं, चुनाव लड़ सकती हैं। इसके अलावा मैक्सिमम 50% उसको कर दिया गया है। इसके अलावा जो सीटें रिजर्व नहीं है वहां पर उनको लड़ने का कोई भी अधिकार नहीं दिया गया है। तो इस आर्टिकल में बोला गया है कि ये जो नया अमेंडमेंट है वो 243D कॉन्स्टिट्यूशन का जो भाग है उसका वायलेशन है, इसलिए इसको क्या करना चाहिए, रिपील करना चाहिए, अनल कर देना चाहिए इस अमेंडमेंट को। क्योंकि बहुत सारे राज्य हैं हमारे इंडिया में जिन्होंने तो 50% से भी ज़्यादा क्या कर दिया है कि इन उस 50% से भी ज़्यादा, जैसे उत्तराखंड की बात करें तो उसने 55% कर दिया है वीमेन को जो रिप्रेजेंटेशन है पंचायती राज संस्थानों में। नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है, देखो एक सेकेंड, हाँ देखो वर्तमान समय में अभी-अभी कुछ केसेज आए हैं जैसे कर्नाटका से रिलेटेड और मध्य प्रदेश से रिलेटेड। वहाँ पर क्या होता है, मान लो पाँच साल के लिए लेजिस्लेटिव असेंबली में कोई भी व्यक्ति चुन कर जाता है, लेकिन वो अपने पर्सनल फायदे के लिए क्या करता है, वो अपना रेजिग्नेशन देता रहता है और फिर उसी सीट के लिए, उसी सीट के लिए उपचुनाव होते हैं और वो उपचुनाव में दूसरी पार्टी से खड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमारा टाइम है और जो हमारा मनी है वो काफ़ी बर्बाद होता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस दिया है सेंटर, सेंटर को, Supreme Court notice to centre on plea to debar legislator, कि ऐसे जो लेजिस्लेटर हैं उनको जो हमारी शेड्यूल 10 है उसमें एंटी डिफेक्शन लॉ जो है उसके तहत इनको डिबार करना चाहिए कि वो मान लो वो पहली बार उन्होंने चुनाव लड़ा पाँच साल के लिए, अब वो रेजिग्नेशन देकर दोबारा चुनाव लड़ रहे हैं उसी टर्म के लिए, तो उनको डिबार कर देना चाहिए कि कम से कम वो उस टर्म के लिए तो दोबारा चुनाव नहीं लड़ सके। तो ऐसा देखा गया है। और आर्टिकल जो 72 है उसमें ये बोला गया है कि हाउस का जो मेंबरशिप है वो आर्टिकल 72 इसका ये देता है कि पाँच साल के लिए, पाँच साल के लिए उन्होंने जो चुनाव लड़ा है उसका को टर्मिनस उनका क्या करता है, क्लियर करता है। तो इसमें बोला गया है कि इसकी वजह से बहुत सारी जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो रद्द हो जाती हैं, वहाँ दोबारा से चुनाव होते हैं। तो पाँच साल के लिए जो पॉलिसीज बननी चाहिए, जो चुनाव सरकार जो चुनाव लड़के आती है, जो जीतती है, जो काम करना चाहिए, वो तो सिर्फ उलझी रह जाती है किसमें, चुनाव जीतने में। देखो नेक्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो जेई एडवांस को लेकर के है। IIT Indian Institute of Technology में प्रवेश करने के लिए जो एग्जाम होता है उसके लिए हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं मिस्टर रमेश पोखरियाल जी, उन्होंने बोल दिया है कि जेई एडवांस का जो पेपर है वो जुलाई 3 को होगा। नेक्स्ट न्यूज है वो पीएम ने न्यू फ्राइट कॉरिडोर को लॉन्च किया है। उन्होंने ये बोला है कि वर्ल्ड का पहला 1.5 kilometre long electrified double stack container train को उनका शुभारंभ किया है।
पीएम ने ये बात बोली है कि इसकी वजह से क्या होगा कि जो हमारे फार्मर्स हैं, जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो बिजनेसमैन हैं, कहाँ पर, नेशनल कैपिटल रीजन में और हरियाणा और राजस्थान में, उन लोगों को इससे काफ़ी फायदा होगा। और जो हमारा कंट्री का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, हम ये चाह रहे हैं कि हमारा कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर क्या हो, मॉडर्नाइज हो जाए, वर्तमान समय में जैसी ज़रूरत है उस तरीके से हम चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो नया प्रोजेक्ट है वो इसके लिए हमारे इंडिया के लिए ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में क्या होगा, गेम चेंजर होगा। नेक्स्ट आर्टिकल है, देखो दिसंबर 2017 में हमारे यहाँ पर नेशनल न्यूट्रिशन मिशन को लॉन्च किया जाता है और फिर उसको ओवरव्यू करने के लिए तीन कमेटी हमारे यहाँ पर बनाई जाती है। देखो नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के तहत कुछ गाइडलाइंस, कुछ टारगेट फिक्स किए गए थे, तो फिर बाद में वो जो कमेटी बनाई गई उनको ये देखा गया कि वो इसका ओवरव्यू करें, टाइम टू टाइम देखें कि सभी लोगों को पर्याप्त एनफ जो न्यूट्रिशन है वो मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा है। सबसे पहले इसमें बात की गई है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो न्यूट्रिशन लेवल है वो लोगों में काफ़ी कम हो गया है। अभी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट आई थी, उसमें भी ये बोला गया है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो स्कूलें बंद हुई हैं और मिड डे मील जो स्कीम बंद हुई है उसकी वजह से बच्चों को जो एक न्यूट्रिशन फूड मिलता था स्कूल्स में वो भी बंद हो गया है। तो तीन पैनल बनाए गए थे इस नेशनल न्यूट्रिशन मिशन को ओवरव्यू करने के लिए। पहला जो पैनल था वो नेशनल न्यूट्रिशन काउंसिल था, इसके हेड किया गया था नेशनल आयोग सॉरी नीति आयोग के जो हेड हैं वाइस चेयरमैन राजीव कुमार के द्वारा। दूसरा जो पैनल था वो था एग्जीक्यूटिव कमेटी और इसको executive committee of the national nutrition mission, इसको हेड किया गया था women and child development ministry के जो सेक्रेटरी थे राम मोहन मिश्रा उनके द्वारा। और थर्ड जो पैनल था वो था national technical board on nutrition, इसको हेड किया गया था नीति आयोग के एक सदस्य के द्वारा जिनका नाम है वीके पॉल। तो देखो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि 2017 में नेशनल न्यूट्रिशन मिशन स्टार्ट किया जाता है, फिर ये कमेटी बनाई जाती है ताकि उनको सुपरवाइज कर सके, लेकिन ये कमेटियां तो मिली ही नहीं, इनका फिक्स किया गया था कि हर क्वार्टर में इनकी एक मीटिंग होगी, लेकिन जो ये ज़्यादातर ये तीन कमेटी जो बनाई गई उनकी तो मीटिंग लगभग एक या दो बार ही हुई है। तो इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि जो मिशन लॉन्च किया गया था उसके टारगेट हमने अचीव किए हैं या नहीं किए, इसका कोई हमारे पास में जो फिक्स डाटा है वो है ही नहीं है, सफिशिएंट डाटा ही नहीं है, ताकि अगर हमें आगे उसको एक्सटेंड करना है या उसमें कुछ चेंज करने हैं उसके लिए कुछ सफिशिएंट डाटा तो होने चाहिए ना। अब सफिशिएंट डाटा ही नहीं है तो आगे की जो हमारा एक एक लाइन बन रही है कि कैसे काम करना है न्यूट्रिशन के ऊपर, तो उसके लिए कुछ भी एक ओवरव्यू नहीं है, एक रोड मैप तैयार करने के लिए जो सफिशिएंट डाटा है उनकी कमी हो जाएगी। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। इंपॉर्टेंट कुछ न्यूज़ जो आई है The Hindu में उनको हमने डिस्कस किया। ओके।